Hello friends, welcome to the channel. आप लोगों के साथ uh, काफ़ी सारे वीडियोस मैंने अभी शेयर किए हैं सैटर्न को लेके। सैटर्न के फर्स्ट से ट्वेल्थ हाउस, फर्स्ट हाउस में सारे बारह लग्नों के मैंने आप लोगों के साथ सैटर्न कैसा रिजल्ट देगा उसका मैंने आप डिटेल वीडियोस आपको पर लगन ascendant और लगन के हिसाब से बताया है। अब मैं सैटर्न के रिगार्डिंग कुछ और भी बोलूँगा, बट उसके उससे पहले आ, उस वीडियो को बनाने से पहले मैंने मेरे को कई लोगों ने रिक्वेस्ट किया था जी कि उनकी kundli reading कर दें। तो I have started, I have given them promise also और I have started this system also कि मैं कुछ लोगों की kundli reading free करूँगा और free kundli reading मैं यूट्यूब पे अपडेट करूँगा अपने चैनल पे। सो, आप लोग अगर मेरे चैनल पे नए हैं तो उसे सब्सक्राइब करिए और अगर आप भी चाहते हैं जी कि आपकी kundli reading free हो तो बिफोर ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ जून अपने पर्सनल डिटेल्स प्रोवाइड कर दीजिए मुझे, बर्थ डिटेल्स, और uh, मैं कोशिश करूँगा जी कुछ उनमें से जिनका मुझे सूटेबल लगेगा उनकी मैं kundli reading free of cost video to video के थ्रू अपडेट प्रिडिक्ट करूं और आप लोगों को free ऑफ कॉस्ट आपकी kundli reading प्रोवाइड कर सकूं। और क्या बोलते हैं, दो सवाल मैं आपके उसमें लूँगा और दो सवाल आपके जो रहेंगे पर्सनल वो मैं आपको उसके रिगार्डिंग जवाब देने की कोशिश करूँगा। अब इस वीडियो में आज हम एक फ़ीमेल का, जो ये मेरा फर्स्ट वीडियो है ये कुंडली free kundli reading में, तो ट्वेंटी फिफ्थ से पहले मैं दो kundli reading करूँगा। तो ये पहला है, इसके बाद एक और करूँगा। उसके बाद मैं ट्वेंटी फिफ्थ के इस, इस इन दो रीडिंग के बाद मैं ट्वेंटी फिफ्थ के बाद रीडिंग करूँगा। जिन जिन लोगों की मेरे पास आएगी पर्सनल रीडिंग और जो कुंडली चाहेंगे जी कि मैं free अपडेट करूँ, free of free of cost update करूँ, उनको मैं वो प्रोवाइड करूँगा after twenty fifth of June. तो ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ जून से पहले पहले आप प्लीज़ आप कर सकते हैं मुझे अपना पर्सनल डिटेल फॉरवर्ड। अब बात ये कर लेते हैं जी कि यहाँ पे एक फ़ीमेल की कुंडली है और इन फी इन्होंने अपना नाम मुझे बोला है जी कि रिक्वेस्ट किया कि ना बताएं। So she is a female, so मैं उनका नाम नहीं डिस्क्लोज़ कर रहा हूँ, बट उनकी kundli reading मैं अभी आप लोगों के सामने प्रोवाइड कर रहा हूँ। इनके दो क्वेश्चन हैं। पहला क्वेश्चन इनका मैरिड लाइफ कैसा रहेगा और दूसरा ग्रोथ कैसा रहेगा। तो ग्रोथ और मैरिड लाइफ के रिगार्डिंग ये चार्ट मैं रीडिंग करूँगा। चार्ट रीड करने से पहले, इन दो सवालों के चार्ट रीड करने से पहले मैं इतना बता देता हूँ कि ये इस चार्ट के बारे में जो कि ये virgo ascendant की हैं और virgo ascendant के होते हुए इनका जो lagna है, lagna लॉर्ड है वो मरकरी है और इनकी मर, इनका मरकरी काफ़ी अच्छी अपने ही घर पे बैठा हुआ है टेंथ हाउस में जाके, वो भी मर थर्ड थर्ड हाउस और थ्री नंबर जहाँ पे लिखा वो भी मरकरी का ही होता है, तो अपने ही घर पे बैठा है। इनके पॉजिटिव साइंस में देखा जाए तो वीनस काफ़ी पॉजिटिव बैठा है, काफ़ी ऐशो आराम लेने के बाद ये काफ़ी रिलीजियस हो जाएंगी और ये चीज़ इनके फिफ्थ हाउस से भी पता चलता है। केतु पंचम में बैठा हुआ है तो ज्ञान मिलेगा और जितना ज्ञान मिलेगा उतनी ही रिलीजियस होती चली जाएंगी। साइमल्टेनियसली देखा जाए तो थोड़ा सा इनकी सिक्स हाउस में, सॉरी फर्स्ट हाउस में जो छः नंबर लिखा है, यहाँ पे बैठा हुआ जो ये मंगल है, मतलब मरकरी के हाउस में जो ये मंगल बैठा है, ये इनको काफ़ी हार्ड हार्श कम्युनिकेशन वाले पर्सन बना देते हैं। थोड़ा बिल्डअप स्ट्रॉन्ग होता है लेकिन हार्श कम्युनिकेशन होता है और हार्श बिहेव रहता है इनका, तो इसमें थोड़ा सा इनको कंट्रोल करना पड़ेगा। अब बात कर लेते हैं इस चार्ट के बारे में। जो दो सवाल पूछे गए हैं मुझसे, मैं उस दो उन दो सवालों के बारे में आप लोग इनके बारे में आ, बताता हूँ। पहला सवाल ये है जी कि मैरिड लाइफ कैसा रहेगा। मैरिड लाइफ आप देख सकते हैं जी कि ट्वेल्थ हाउस लिखा है, ट्वेल्थ नंबर लिखा है सातवें घर में। हम सातवें घर से मैरिड लाइफ को देखते हैं तो आपको इतना पता है जी कि अगर ट्वेल्थ हाउस यहाँ पे लिखा है तो ये जुपिटर का घर है और जुपिटर का घर होते हुए जुपि सेवन्थ हाउस में अगर जुपिटर है का घर है तो इतना ज़रूर कह सकते हैं जी कि ये पर्सन काफ़ी नॉलेजेबल पर्सन है, इनको कई चीज़ों के बारे में पता है और ये थोड़े शांत स्वभाव के हैं क्योंकि जुपिटर है, जुपिटर हमेशा थोड़ा नॉलेजेबल, शांत और कम बोलने वाले होते हैं ज़्यादातर नेचर में। अब बात ये आती है जी कि यहाँ का जुपिटर कहाँ बैठा है। यहाँ का जुपिटर जाके बैठा है ट्वेल्थ हाउस में। अगर ट्वेल्थ हाउस में जाके जुपिटर बैठा है, इस लगन के ट्वेल्थ हाउस में बैठा है, जब सातवें घर का ओनर इस लगन के ट्वेल्थ हाउस में जाके बैठ गया है तो हम ये कह सकते हैं जी कि हो सकता है इनके जो हस्बैंड है वो फॉरेन के हों, फॉरेन फॉरेनर हो या फॉरेन से रिटर्न हुए हों या फॉरेन के मतलब एनआरआई हो या कुछ ऐसा हो, या हो सकता है जी कि जहाँ पे ये रहती हैं वहाँ से डिस्टेंस स्टेट में या डिफरेंट स्टेट में, इंडिया की हो लेकिन डिफरेंट स्टेट के हों और वो इनसे शादी किए हैं। अब पॉइंट यहाँ पे आ जाता है जी कि यहाँ पे बैठा जुपिटर ट्वेल्थ हाउस का, इनके साथ इनके हस्बैंड का रिलेशनशिप थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड कर देता है। क्यों कर देता है? क्योंकि सिक्स हाउस में बैठा हुआ जुपिटर अपने से सातवें घर से सिक्स छः घर पीछे आगे चला गया है और यहाँ पे बैठ के ये थोड़ा सा स्पिरिचुअलिटी या धर्म के बारे में सोचने लग गया है और ये थोड़ा सा हेल्थ इश्यूज इनको क्रिएट कर रहा है और साइमल्टेनियसली लगन के साथ इनका कम्युनिकेशन गैप आ रहा है क्योंकि लगन से बारहवें घर में जाके बैठ गया है तो दूरी बन गई है। जो पर्सनैलिटी है इनकी, इनसे इनकी दूरी बन गई है। और साइमल्टेनियसली मांगलिक भी हैं ये। अगर kundli में मंगल मंगल दोष है, मून चार्ट से भी हम मंगल दोष चेक करते हैं और लगन चार्ट से भी, और यहाँ पे ये मांगलिक है, ये लगन है इनका, मैंने लगन नहीं लिखा, अब लिख देता हूँ। तो ये लगन लॉर्ड होके लगन में बैठे हुए मंगल इनको मांगलिक बना देता है।
इसको यहाँ पे मंगल यहाँ पे देखता है, अपने जुपिटर को देखेगा तो शायद क्या बोलते हैं, लाइफ की कोई प्रॉब्लम ना दे, डेथ ना दे या कुछ ना दे, लेकिन डिस्टेंस ज़रूर क्रिएट कर देगा। जुपिटर वैसे ही सिक्स थाउजेंड बैठा है तो मैरिड लाइफ डिस्टेंस से रहेगा, कम्युनिकेशन गैप आ सकता है। अपनी, अपने कम्युनिकेशन को ज़रूर ध्यान दीजिए। आपका कम्युनिकेशन टेंथ हाउस में रहते हुए काफ़ी अच्छा है, आपको ग्रोथ मिलेगा। टीचिंग में आप जाती हैं तो बहुत अच्छा मिलेगा, या कोई भी काम करेंगी जो आप अपनी पर्सनैलिटी कम्युनिकेशन के थ्रू करेंगी तो आपको अच्छा बेनिफिट मिलेगा। लेकिन हार्श कम्युनिकेशन हो जा रहा है मंगल की वजह से, इस कारण आपको थोड़ी प्रॉब्लम हो रहे हैं, आपको थोड़े क्या काफ़ी प्रॉब्लम हो रहे हैं। तो इस प्रॉब्लम को सॉर्ट आउट करना पड़ेगा आपको। आपको पहले मंगल का उपाय करना पड़ेगा, दूसरा गुरु का उपाय करना पड़ेगा। मंगलवार और गुरुवार का कुछ कुछ उपाय करते रहिए। गुरु का उपाय करिए, कुछ पीला अपने पीला कुछ भी येलो चीज़ है उसको डोनेट करिए। अपने से बड़ों का रिस्पेक्ट करना सीखिए और जितना हो सके उतना रिस्पेक्ट कीजिए, और अपने से जो ज्ञानी है उनका भी रिस्पेक्ट करिए, उसको एक्सेप्ट करिए और उनके हिसाब से कुछ कुछ चीज़ें करने की, अपनी ज़िंदगी के बदलाव लाने की कोशिश करिए। हो सकता है ये जुपिटर का आपको बेनिफिट देने लगे। जुपिटर ये जो बेनिफिट देने लगे हैं, मैं मैरिड लाइफ के रिगार्डिंग कह रहा हूँ, ऑल दो जुपिटर यहाँ पे बैठ के आपको बेनिफिट देगा। शादी टूटने का चांसेस हो सकता है अगर आप जुपिटर को, अगर आप अपनी बर्थ प्लेस से थोड़ा डिस्टेंस में चली जाएं तो हो सकता है कि आपके जुपिटर को सपोर्ट मिल जाए और आपको आपकी शादी ना टूटे। अगर आप अपने घर पे हैं या अपने क्या बोलते हैं अपने हाउस पे हैं तो हो सकता है जी कि वो दूर रहें आपसे, कम्युनिकेशन दूर हो जाए, घर पे रहते हुए कम्युनिकेशन दूर हो जाए, या ये हो सकता है जी कि वो कहीं डिस्टेंस पे रहें, ठीक है, आ, आपके साथ ना रहें या आना जाना करते रहें। तो इसके लिए आपको करना पड़ेगा, कुछ ना कुछ आपको करना पड़ेगा। मंगल का उपाय करना पड़ेगा आपको, और आपको मंगलवार को कुछ हनुमान चालीसा एंड कई सारी चीज़ें आपको और भी करनी पड़ेंगी जो मैं आपको पर्सनल वीडियो में आपको पर्सनली रेमेडीज़ प्रोवाइड कर दूंगा। अब बात कर लेते हैं ग्रोथ की। ग्रोथ आपको ज़्यादातर मिलेगी कम्युनिकेशन से रिलेटेड। आप अगर कम्युनिकेशन में काम करते हैं या टीचिंग में काम करती हैं तो आपको अच्छी ग्रोथ मिलेगी। अगर आप बैंकिंग सेक्टर में काम करना चाहती हैं तो भी आपको अच्छी ग्रोथ मिलेगी। अब बात कर लेते हैं जी कि इस ग्रोथ क्या ये सिर्फ इस यहीं से आपको ग्रोथ मिलेगी? जी नहीं, जितना मुझे दिख रहा है मैं आपको एडवाइस ये दूंगा जी कि आपकी ग्रोथ का चांसेस अभी जुपिटर की महादशा चल रही है, आप देख सकते हैं जुपिटर की आपकी महादशा चल रही है और शनि की अंतर्दशा चल रही है। तो मैं आपको ये एडवाइस दूंगा जी कि अगर आपका पहले कहीं लॉस भी हुआ हो या आप हो सकता है जी कि क्योंकि सैटर्न यहाँ सॉरी जुपिटर यहाँ पे महादशा में बैठा है तो थोड़े एक्सपेंसेस बढ़ा देगा, प्रॉब्लम देगा। लेकिन सूर्य यहाँ पे ग्यारहवें घर में बैठा है, बारहवें घर का ओनर हो गया, तो एक्सपेंसेस ज़रूर बढ़ेंगे, लेकिन चांसेस है कि आप फॉरेन में सेटल हो सकें। तो आप कोशिश करिए जी कि आपकी ग्रोथ देखिए फोर्थ हाउस और सेवन्थ हाउस का ओनर हो गया जुपिटर, ट्वेल्थ हाउस में बैठा है, तो आपका घर कन्वीनियंस सब कुछ फॉरेन में जाके हो सकता है। एक्सपेंसेस होंगे, खर्चा होगा, हो सकता है डिसअपॉइंटमेंट भी मिले, लेकिन उसके बावजूद आपको ट्राई करते रहना चाहिए। हो सकता है आपको फ्यूचर में जो सेटलमेंट हो या बहुत अच्छी ग्रोथ हो फॉरेन में हो। अब फॉरेन ये नहीं कहता जी कि फॉरेन मतलब आउट ऑफ इंडिया ही हो, फॉरेन मतलब डिस्टेंस स्टेट भी हो सकता है, बट चांसेस यही है जी कि आप आउट ऑफ इंडिया सेटल हो जाएं। और आउट ऑफ इंडिया सेटल होंगी तो आपकी ग्रोथ काफ़ी अच्छी रहेगी, आप वहाँ पे जो करना चाहें वो कर पाएंगी और आपको वहाँ पे बेनिफिट मिलेगा। साइमल्टेनियसली सैटर्न के अंतर्दशा है तो अभी कोशिश आप बिल्कुल कर सकती हैं, क्योंकि यहाँ पे सैटर्न आपको क्या बोलते हैं, नॉलेज प्रोवाइड कर रहा है, ज्ञान नॉलेज प्रोवाइड कर रहा है और साइमल्टेनियसली आपको सर्विसेज में डाल रहा है। अगर इन तीन दोनों का कॉम्बिनेशन और इन दोनों का कॉम्बिनेशन एक साथ चल रहा है यहाँ पे, तो आप सर्विसेज और अपने ज्ञान से अपनी कन्वीनियंस और अपना बिजनेस या अपना सेटलमेंट अपना सेटलमेंट अपना बिजनेस दोनों कर सक कर पाएंगी इस टाइम पीरियड में, जो कि आपके 2025 तक चलेगा। तो कोशिश ये करिए जी कि आप जितना हो सके अपनी, अगर आप अपने टंग, अपनी जवान को थोड़ा सा हार्श कम कर लें तो क्या पता आपको यहाँ पे सेटलमेंट अभी मिल जाए, 2025 तक आपकी कोशिश कामयाब हो जाए और आप फॉरेन सेटल हो जाए आउट ऑफ इंडिया या कहीं पे भी, और आपको वहाँ से बेनिफिट मिलेगा। अगर जब तक वो नहीं होता अपनी कम्युनिकेशन के थ्रू आप इनकम कर सकते हैं, लेकिन this is a good place. Foreign settlement होने के लिए बहुत अच्छी जगह है। फिफ्थ हाउस का ओनर होके बच्चे बच्चों का भी फॉरेन एजुकेशन हो सकता है, बहुत सडन गेन मिलेगा बच्चों को। हाँ, हेल्थ इश्यूज थोड़े हो सकते हैं, बट आपकी एजुकेशन, आपकी नॉलेज और आपकी सर्विसेज के थ्रू आपको बेनिफिट मिलेगा फॉरेन में। आपका नाम होगा, आप पॉपुलर होंगे, ठीक है। तो आप कोशिश करिए foreign सेटलमेंट की। सो ये मेरा पहला kundli chart reading है। आपके क्वेश्चनों का हो सकता, अब मेरा, मुझे उम्मीद है जी कि मैंने जवाब दिया है। जुपिटर के उपाय और मंगल का उपाय ज़रूर कीजिए फॉर मैरिड लाइफ, और ग्रोथ आपको फॉरेन में ज़्यादा अच्छा मिलेगा। अब साइमल्टेनियसली मैं आपको रिक्वेस्ट ये करूँगा जी कि आप लोग, अगर आप भी चाहते हैं कि आपका, आप लोग अपनी कुंडली मुझसे रीड करवाएं free ऑफ कॉस्ट, तो प्लीज़ मुझे अपना, मेरे, मेरे को अपना बर्थ डिटेल प्रोवाइड करिए। मेरे डिस, मैंने डिस्क्रिप्शन में अपना नंबर दिया है, और चैनल को सब्सक्राइब करिए। Thank you.